जब आप ये जूस मेहमानों के आगे सर्व करेंगे तो मेहमान आपकी तारीफ़ किए बगैर तो रह नहीं पाएंगे। ये इतना कोई मज़े का और testy होता है, ठंडा ठंडा सा, गर्मियों के लिए तो बेस्ट है। आप ये वाला जूस स्टोर भी कर सकते हैं। Assalam o Alkuim, होपफुली सब खैरियत से होंगे। मैं भी अल्हम्दुलिल्लाह ठीक हूँ। आज हम घर पे बना रहे हैं, आम का सीज़न है तो कुछ बनाते हैं नया और डिफरेंट तरीके से aam panna की recipe. आम का जूस बनाएंगे, Keri Ka juice बनाते हैं और ये कोई इतना मज़े का होता है, ठंडा ठंडा सा। ये बनाना भी इंतहाई आसान है, मैं बहुत आसान तरीके से आपको बताऊंगी और सिर्फ़ और सिर्फ दो इंग्रेडिएंट से ये बन जाता है और क्या टेस्ट होता है भाई। एक किलो कच्ची Keri है, उनको अच्छी तरह से वॉश किया और कटिंग किए बगैर दो ग्लास पानी में हम बॉयल होने के लिए रख देंगे।
अच्छा, जस्ट हमने पाँच मिनट के लिए बॉयल करना है और बस जल्दी से ही हम बाहर निकाल देंगे Keri को और इसके छिलके वगैरह उतार देंगे।
अगर इंस्टाग्राम एंड फेसबुक पर फॉलो नहीं किया तो हमें वहीं पर फॉलो करें मेरे अकाउंट से Fiza Food Diaries से। Thank you. यहाँ पर हमने पानी को बॉयल होने के लिए रख दिया था और पानी जब थोड़ा सा गर्म हो गया तो इसी स्टेज पर हम ये Keri डाल देंगे। आप क्वांटिटी कम और ज़्यादा भी कर सकते हैं, लेकिन चार Keri से पाँच गिलास आराम से बन जाते हैं। अच्छा, मैंने यहाँ पर Keri को अच्छी तरह से छिलके वगैरह उतार कर कटिंग वगैरह कर दी है, चॉप कटिंग की है और बहुत थोड़ी थोड़े टाइम के लिए मैंने बॉईल किया था, जस्ट पाँच मिनट के लिए। टू टेबल स्पून रेड वाला नमक डाला है, आधा कप की जितनी चीनी डाली है। अच्छी तरह से मिक्स करेंगे और दो ग्लास पानी का डाल देंगे। अब जूसर की मशीन को ऑन करेंगे, आइस क्यूब ऐड करेंगे, बर्फ़ ऐड करेंगे, उसके बाद सर्व करेंगे और बहुत खूबसूरत बहुत testy aam panna की recipe तैयार हो जाएगी। और यहाँ पर हाफ टी स्पून के जितना मैंने जीरा पाउडर और काली मिर्च पाउडर लिया है, ये ऑप्शनल है, अगर आपको पसंद है, आपके घर वालों को पसंद है तो आप इसमें डालें, अदरवाइज़ ना डालें। मुझे जीरा पसंद है तो यहाँ पर मैं जस्ट एक चुटकी के जितना जीरा ऐड करूँगी, बाकी मेरे भाइयों को पसंद नहीं है तो मैं नहीं ऐड करूँ कर रही हूँ उनके ग्लासेस में। अच्छा, जीरा मुझे इसीलिए अच्छा लग रहा है क्योंकि मैं डाइटिंग कर रही हूँ और डाइटिंग में जीरे वाली हर रोज़ चाय पीती हूँ तो मुझे मज़ा आता है चाय पीने में, जीरे की चाय पीने में, जीरे वाला पानी पीने में और जीरे वाला जूस पीने में। अच्छा, ये recipe आप बनाकर स्टोर भी कर सकते हैं कुछ दिनों तक और गर्मियाँ बहुत तेज़ है, इसका तासीर बहुत ठंडा है तो ज़रूर बना कर रखें। अपने बच्चे जब आपके स्कूल से आ रहे हों तो आप उनको ज़रूर पिलाएं। ये देखें, ओरिजिनल कलर में बिल्कुल aam panna की recipe तैयार है। अल्लाह हाफिज़, इंजॉय।